नायम आत्मा प्रवचनेन लभ्यो न मेध्या न बहुना श्रुतेन यमेव एष वृणुते तेन लभ्यस्तस्य एष आत्मा विवृणुते तनुम स्वाम। नमस्कार मित्रों। मित्रों ये जो मंत्र है ये कठोपनिषद के प्रथम अध्याय की द्वितीय वल्ली का तेईसवां मंत्र है और आज की वीडियो में हम इस मंत्र को गहराई से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो मंत्र है वो कहता है नायम आत्मा प्रवचनेन लभ्यो, अर्थात नहीं यह आत्मा प्रवचन द्वारा प्राप्त है। न मेध्या न बहुना श्रुतेन, अर्थात न बुद्धि द्वारा न बहुत सुनने द्वारा। यमेवेश वृणुते तेन लभ्यस, अर्थात जो निश्चित ही इसे अपने लिए चुनता है उसके लिए प्राप्त होता है। तस्येषे आत्मा विवृणुते तनुम स्वाम, अर्थात उसकी ये आत्मा उसको चुनती है, प्रकट होती है स्वतः। तो यहाँ पर यम अब Nachiketa से कहते हैं कि ये जो आत्मा है ये आप प्रवचन द्वारा नहीं प्राप्त कर सकते, अर्थात आप पुस्तक पढ़ें और बोले कि मुझे आत्मा का ज्ञान हो जाएगा, तो ऐसा नहीं है। न ही ये जो है आप बुद्धि द्वारा इसको प्राप्त कर सकते हैं, न ही सुनने द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। कि ऐसा नहीं है कि आप जो है अपनी बुद्धि लगाएं और बोलें कि अच्छा मैंने तो अपनी बुद्धि लगा के इसको सीख लिया, या आप कहीं से जो है सुन लें इसको या कहीं से इसका भान ले लें आप, ऐसा भी आप नहीं कर सकते। ये जो आत्मा है ये केवल व्यक्ति के चुनने के द्वारा प्राप्त होती है। अर्थात जब व्यक्ति सब कुछ छोड़ देता है और बोलता है कि नहीं मुझे आत्मा को जानना है, तो उसने आत्मा को चुन लिया। जब कोई इस प्रकार से आत्मा को चुनता है तब जो है ये आत्मा उसको चुनती है और प्रकट हो जाती है उसके आगे, उसको ये आत्मा का ज्ञान प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ पर मूलतः हमें यह ही समझना है कि आत्मज्ञान जो है वह हमारे प्रयास के द्वारा उत्पन्न नहीं होता है। आत्मज्ञान जो होता है वह हमारे भाव के द्वारा उत्पन्न होता है। प्रायः लोग क्या सोचते हैं कि अच्छा मैं प्रयास करूंगा अपनी ओर से तो मैं आत्मज्ञान प्राप्त कर लूँगा, और फिर जो है वह साधना में लग जाते हैं कि लोग जो हैं योग कर रहे हैं, लोग जो हैं पुस्तकों का पाठ कर रहे हैं, लोग कड़ा तप कर रहे हैं। तो इस प्रकार से लोग सोचते हैं कि अच्छा ये जो क्रिया है इस क्रिया के माध्यम से जो है मैं आत्मज्ञान को प्राप्त कर लूँगा। किंतु यहाँ पर ही हम कह रहे हैं कि क्रिया के माध्यम से आत्मज्ञान प्राप्त नहीं होता, आत्मज्ञान प्राप्त होता है हमारी भावना से। यदि हमारी भावना शुद्ध हो और हम ये जो शुद्ध भावना है इसके द्वारा आत्मा को प्राप्त करने का प्रयास करें, तब आत्मा जो है स्वयं हमारे लिए प्रकट हो जाएगी। अर्थात जब यदि हम ईश्वर को जानना चाहते हैं तो हमें ईश्वर का होकर के ईश्वर को जानने का प्रयास करना चाहिए, और जब हम ये करेंगे तो ईश्वर जो है वह स्वयं हमारे आगे प्रकट हो जाएंगे और वह स्वयं हमें ज्ञान प्रदान कर देंगे, हमारे हृदय में स्वयं अपना ज्ञान वह दे देंगे। परंतु यदि हम ये बोले कि नहीं, मैं अपने प्रयास से ईश्वर को जानूंगा, मैं जानूंगा अपने प्रयास से, मैं करूंगा, तो फिर ईश्वर को आप प्राप्त नहीं कर पाएंगे। क्यों? क्योंकि आप ईश्वर के आगे समर्पित नहीं हो रहे हैं। आप ये सोच रहे हैं कि मैं अपनी शक्ति से कर लूँगा, अर्थात आपने अभी ईश्वर के आगे समर्पण नहीं किया। जैसे समर्पण कहते हैं ना, भक्ति में जो बोला जाता है कि आप आत्मसमर्पण कर दीजिए ईश्वर के आगे। गीता में बार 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 श्री कृष्ण कहते हैं कि जो व्यक्ति मुझे समर्पित हो जाता है, जो मेरे आगे समर्पण कर देता है, जो अपनी इंद्रियां, मन और बुद्धि को मुझे समर्पित कर देता है, वो मुझे प्राप्त करता है। और जैसे कि आप देखेंगे, अभी मैं आपको अष्टावक्र गीता में तो मूलतः ये बताया गया है कि गो शब्द है वहाँ पे, गो कामवश गो, तो वो जो गो शब्द वहाँ पे बोला गया है, प्रायः लोग क्या बोलते हैं कि गो यानी गाय, जैसे श्री कृष्ण को गोपाल बोला जाता है, गोपाल यानी जो गाय का रक्षक है, या उनको गोविंद बोला जाता है। तो गोविंद समझ में नहीं आता उनको, गोविंद क्या बोला जाता है कि जहाँ पे जो आपको प्राप्त कर ले वो गोविंद होता है। गोपाल तो लोग समझ लेते हैं, अच्छा गोपाल अर्थात जो गाय की रक्षा करने वाला। अब गोविंद क्या होता है, विंद क्या होता है, विंद यानी छीन लेना, छीन लेना होता है विंद। तो क्या गाय छीन लेते हैं वो? <laughs> गो शब्द का अर्थ होता है आपका, आपकी इंद्रियां, मन और बुद्धि, इंद्रियां, मन और बुद्धि। तो गोविंद अर्थात इंद्रियां, मन और बुद्धि को छीन लेने वाला, गोपाल अर्थात इंद्रियां, मन और बुद्धि की रक्षा करने वाला, गाय की रक्षा करने वाला नहीं, इंद्रियां, मन और बुद्धि की रक्षा करने वाला। अब लोग गाय की रक्षा करने वाला बोल देते हैं, क्यों? क्योंकि प्रतीक है ना, यहाँ पे प्रतीक बोले गए हैं। पर मूलतः यदि आप गहरे रहस्य में समझें तो गोविंद अर्थात जो इंद्रियां, मन और बुद्धि की रक्षा करने वाला। तो गो जो बात है उसको यदि हम समर्पित कर दें, अपनी इंद्रियां, मन और बुद्धि को यदि हम ईश्वर को समर्पित कर दें, तब ईश्वर जो है हमें स्वतः प्रकट हो जाएंगे, वह हमें स्वतः ज्ञान प्रदान कर देंगे। तो यहाँ पर वह ही बात बोली जा रही है। तो जैसे बोला प्रवचन द्वारा नहीं प्राप्त होते हैं, तो प्रवचन क्या है? सुनना, देखना, ये सब तो इंद्रियों से नहीं प्राप्त होते हैं, वह बुद्धि द्वारा प्राप्त नहीं होते हैं, वह सुनने द्वारा प्राप्त नहीं होते हैं, वो वो ऐसे प्राप्त नहीं होते हैं कि आप अपने प्रयास से जो है किसी क्रिया से जो है आप उनको कर लें, कि <clears throat> कि आप जो है डीप मेडिटेशन करते हैं और आपने भगवान को पा लिया।
या आपने दान पुण्य किया तो आपने भगवान को पा लिया, या आपने बहुत बहुत तपस्या की, एक पैर पर बहुत लंबे समय तक खड़े रहे तो आपने भगवान को पा लिया। नहीं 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 नहीं, ऐसे नहीं है। क्रिया जो क्रिया नहीं है, क्रिया प्रधान नहीं है ईश्वर प्राप्ति। ईश्वर प्राप्ति भाव प्रधान है, अर्थात समर्पण के द्वारा प्रधान है। आपने अपनी इंद्रियाँ, मन और बुद्धि को यदि समर्पित कर दिया, आपने बोला कि मैं तो बस ईश्वर का ही हूँ और मुझे ईश्वर को प्राप्त करना है, मैं ईश्वर का हूँ और मुझे ईश्वर को प्राप्त करना है, तो ईश्वर प्राप्त होंगे आपको। आप यदि बोलें कि नहीं मैं तो मेरा ही हूँ और मुझे ईश्वर को प्राप्त करना है, तो ईश्वर नहीं प्राप्त होंगे। आप बोलें कि मैं अपनी मन से, मैं अपनी बुद्धि से ईश्वर को प्राप्त कर लूँगा, मैं करूँगा, तो नहीं प्राप्त होंगे। आप बोलेंगे भाई मेरे बस की तो नहीं है, भगवान से यदि आप ये बोलेंगे कि मैं मेरे बस की तो है नहीं, ना मेरी मन, ना मेरी बुद्धि, ना मेरे किसी से भी द्वारा भी जो है मैं नहीं आपको जान सकता, आप ही जो मुझे जना सकते हो और मुझे आपको जानना है, तब ईश्वर जो है आपको प्राप्त होंगे। और उसमें फिर क्रिया कुछ भी हो सकती है, योग भी हो सकता है, कर्म भी हो सकता है, उसमें फिर भक्ति भी हो सकती है, ज्ञान भी हो सकता है, फिर फिर सभी चीज़ें आपको वहाँ पे ले जाएंगी। और भक्ति का जो मूल सिद्धांत है वो यही है कि आप सब कुछ ईश्वर को समर्पित कर दें। नारद भक्ति सूत्र में क्या बोला गया है, नारद मुनि ने क्या बोला कि अपने सभी कर्मों को उसको अर्पित कर देना और निरंतर उसका स्मरण करना, और जैसी उस विस्मृति हो जाए तो अत्यंत व्याकुल हो जाना, वह ही भक्ति है। तो ये ये ही वास्तव में यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि सब कुछ समर्पित कर देना ईश्वर को, और तब ईश्वर से बोलना कि आप मुझे, मैं आपको जानना चाहता हूँ, तभी आपको जो है ये बात समझ में आएगी ईश्वर की। तो वो यहाँ पे यम जो है Nachiketa को बता रहे हैं। पर भक्ति जो है उसको लोग महत्व नहीं देते। लोग बोलते हैं कि भक्ति जो है वो ऐसे लोगों का काम है जो कि जो है जिनको कि कुछ पता सता नहीं है। तो अब आप यदि ऐसे सोचते हो कि भक्ति ऐसे लोगों का काम है जिनको कुछ पता सता नहीं है और मैं तो जानकार हूँ, मुझे पता है और मैं पता कर लूँगा भगवान को, तो फिर क्या हो रहा है वास्तव में? फिर आप अपने ही अपने ही प्रयास के द्वारा ईश्वर को प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? तब नहीं मिलने वाले आपको ईश्वर। इसीलिए भक्ति का महत्व है, भक्ति का बहुत महत्व है, पर लोग मान, मानते नहीं इस बात को। तो आपको यदि ईश्वर को जानना है तो ईश्वर के हो जाइए, ईश्वर के आगे समर्पण कर दीजिए और फिर ईश्वर से बोलिए कि मैं आपको जानना चाहता हूँ, तो आप फिर ईश्वर को जान पाएंगे। तो वो संदेश यहाँ पे था इस मंत्र में। आशा करता हूँ कि मैंने इस मंत्र को आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। नमस्ते।